अगर आप इनको गहराई से, करीब से अगर देखना जाना है आपको पता चलेगा, कि जहां पर इनके खिलास लोग या राजनितिक दल खड़े होकर मजमूती से चुनाओ लड़े, और इनको हरा दिया, वहां पर कभी इनकी हिम्मत नहीं हुई फिर से खड़ा होकर चुनाओ लड़ने की तो बिहार वो भूमी है जब 2015 में, अमित्सा और मोदी अपने सारे प्रयास के बावजूद इनको सबलता नहीं भी और वो जो डर है, वो कितना बड़ा डर है हार में, अजब आपको ज़्यादा पर आसाम जीत किलती है, तो कहीं को जब आप हार जाते हैं, तो आप उससे ड दरते बहुँ ज़्यादा, तो कहीं न कहीं भादपा को ये डर है भादपा की लीडर्शिक को, कि बिहार की जो राजनितिक, मैं कहूँगा फिस्ट भूमी है, यहां का जो सोसल फैबरिक है, जो यहां समाजवाद की जड़े हैं, वो इतनी मजबूत हैं या इतनी गहरी हैं कि भादपा के लिए इतना असान नहीं है कि पूरे बिहार को अपने एक मोदी के स्लोकन पर जीत लिया जाए, ऐसा हुझको लगता है, सच्चाई क्या है यह तो बगवा जाए, लेकिन ऐसा हुझको लगता है, इसी लिए वो इस तरह के गटवंदन, जैसे निजीश कुमार के लिए, अमित कुछ महीना पहले आकर, यही अमित साह ने मन से खड़े होकर कहा, कि भिहार की जनता, एक-एक आदमी सुन लीजिये, चुनाव या चुनाव चुनाव से पहले या बाद, किसी भी हालत में निजीश कुमार को वापस नहीं दिया जाएगा, इनके लिए निजीश कुमार की राजनितिक वजूद बिहार में को बहुत मद्बूत नहीं है, यह उकके राजनित कांस्तिव गौर है, लेकिन अगर वह भी वापस आ रहे है, तो भाजपा को उसको मामने स्विखार चर्मे में कोई दिक्कत नहीं है, इसकी वज़ा यह है कि बिहार की राजनितिक भूमी को भाजपा इतना असान मानती नहीं है, चाहे वो चिराग हों, उपेदर कुस्वाहा हों, मांजी हों, निकीस हों, चाहते हैं कि जितने लोगों को साथ में रखे ताकि यह खत्रा नहों कि कहीं चालिस में दोचाथ दफान सीट का लुक्सान हो जाए, औ अफरिका के जिन देशों में बहुत जादा खनीज है, वहां पर सबसे जादा करीनी है, तो उसको मिम्रल कर्स कहा जाता है, क्योंकि वहां इतना खनीज है कि उसी को लूटने के लिए उससे कमाने के लिए दुनिया वर के लोग जाकर वहां लूट पार्क मचाते हैं, उसी बिहार की हालत है, बिहार से चालिस सांसर जीत कर जाता रहे, उसके लिए राष्क्रिये दल पहले कॉंग्रेस और अब हैच पार, ये कुछ भी करने को तयार है, आपने देखा कॉंग्रेस का जो शाशन था, इसी कॉंग्रेस ने बिहार को लानु दी के हवाले करके छोड़ अब महान सिंगी एकने बड़े कॉंग्रेस थे, उनकों ये पता नहीं था कि बिहार में कितनी परिसानी पधाली है, इसके बावजूद उन लोगों ने लालु जी को अपने कंदे पर वैठा कर रखा, कि उपको चाहते थे कि बिहार से 20-25-30-30-30-30-30 इत कर येद कर, उनकों का जीत कर जाता रहे, उसके बाद बिहार में जो होता रहे, उससे कोई दिक्कत नहीं, बिहार के फुरे बच्चे मलदूर बने रहे, कोई दिक्कत नहीं है, बिहार में गरीमी परहाली हो, कोई दिक्कत नहीं हो, बिहार के बच्चे जब गुजरार जाय तो उसको ब झाल झाल